हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। तो पिछली वीडियो में हम ये स्टूडेंट की जो लिस्ट थी, ये टेबल में हमने सारा स्टूडेंट का सारा डेटा हमने यहाँ पर फेच करवाया था। अब हम यहाँ पर एडिट पर काम करेंगे। जब भी हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तब Edit Student पर आ जाएंगे और वहाँ पर जो स्टूडेंट है उसका सारा डेटा हमें मिल जाएगा और वहाँ से हम वो डेटा को चेंज कर सकते हैं। तो वो सारी फंक्शनलिटी हम ये वीडियो में करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले हमें पेज को क्रिएट करना पड़ेगा। तो पेज को क्रिएट करने के लिए हम आएंगे urls.py में, उसका सबसे पहले URL create करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे पाथ, फिर यहाँ पर hod/student/edit और यहाँ पर हम लिखेंगे इसका फंक्शन को HOD views में क्रिएट करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे Edit Student और उसका नाम रखेंगे Edit Student. अब इसके फंक्शन को हम क्रिएट करेंगे HOD views में। तो यहाँ से वो फंक्शन क्रिएट हो गया और इसको रेंडर रिक्वेस्ट और इसकी फाइल का लोकेशन का नाम। तो फाइल हमने क्रिएट नहीं की तो हमें फाइल भी क्रिएट करनी पड़ेगी। तो ये रहा टेम्पलेट और ये रहा HOD और यहाँ पर new HTML file edit student. तो यहाँ पर स्टूडेंट की फाइल क्रिएट हो गई। अब इसका पाथ हम यहाँ पर दे देते हैं। तो HOD folder के अंदर है edit_student.html file. तो अब इसको एक बार चेक करते हैं ये वर्क करता है या नहीं। तो ये रहा URL, इसको मैंने यहाँ से किया कॉपी और URL में जाके हम करेंगे पेस्ट। तो ये पेज हमें यहाँ पर मिल रहा है। अब इसका जो फ्रंट एंड है वो हमें तैयार करना पड़ेगा। तो इसका फ्रंट एंड हमें मिल जाएगा ऐड स्टूडेंट्स में। तो इन दोनों का फॉर्म सेम ही है। तो हम यही कोड को हम Ctrl+A Ctrl+C और हम एडिट स्टूडेंट में जाके यहाँ पर कर देंगे पेस्ट। सिर्फ हमें यहाँ पर कुछ चेंजेस करने हैं, बाकी सभी चीज़ें यहाँ पर सेम रहेगी। अब ये एडिट आ गया, तो ये फ्रंट एंड भी हमारा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर कुछ चेंजेस कर लेते हैं। ऐड स्टूडेंट है तो ऐड स्टूडेंट की जगह पर Edit Student, यहाँ पर हम स्टूडेंट को एडिट करेंगे।
अब यहाँ पर एक दिक्कत है, यहाँ पर हमें सारा डेटा मिलना चाहिए जो भी स्टूडेंट है। तो ये हमारा जो व्यू स्टूडेंट, यहाँ पर मैं अगर क्लिक करता हूँ तो उसका सारा नाम और सारी चीज़ें हमें मिलनी चाहिए। तो हमें वो फंक्शनैलिटी को क्रिएट करनी है। तो इसके लिए हमें यहाँ पर आईडी भेजनी पड़ेगी, यहाँ पर एक आईडी भेजनी पड़ेगी और वही आईडी से हम वो डेटा को गेट कर सकते हैं। तो चलिए हम उसको आईडी भेजेंगे। तो आईडी भेजने के लिए हमें फंक्शन में जाना है HOD views में, और यहाँ पर पास करेंगे आईडी। सॉरी, यहाँ पर नहीं, ये व्यू स्टूडेंट का है, Edit स्टूडेंट में। तो आईडी, यहाँ पर हमें आईडी चाहिए, तो वो आईडी हमें यूआरएल से मिल जाएगी, स्लैश और यहाँ पर लिखेंगे str colon ID। तो यहाँ से हमें आईडी मिल जाएगी और यहाँ पर आईडी को पास करेंगे और यहाँ पर लिखेंगे स्टूडेंट is equals to हमारे मॉडल का नाम student dot objects dot filter, filter करेंगे ID is equals to ID। तो यहाँ पर हमें आईडी मिल गई। अब इसके लिए कंटेक्स्ट नाम की डिक्शनरी क्रिएट करेंगे और वो स्टूडेंट को यहाँ पर करेंगे पास। तो ये हो गया स्टूडेंट पास। अब ये डिक्शनरी को पास करना है हमें हमारे टेम्पलेट में, तो ये पास हो गई। अब अगर मैं यहाँ पर रिफ्रेश करूँगा तो मुझे एरर मिल जाएगी। ओके, तो यहाँ पर कुछ दिक्कत है, ये मेरे ख्याल से सेव नहीं हुआ होगा। Edit student ID is equals to ID, तो हमें ये नहीं मिलना चाहिए था। ओके, तो ये व्यूज़ वाला है इसलिए हमें यहाँ पर कोई एरर नहीं मिल रही थी। हमें यहाँ पर एडिट का यूआरएल हमें पास करना है। तो ऐसा करेंगे कि ये जो एडिट का जो आइकन है वहाँ पर कोई क्लिक करेगा तो उसके साथ एक आईडी भी हम भेजेंगे। तो चलिए उसको भी फिक्स कर लेते हैं। तो Edit स्टूडेंट और Edit स्टूडेंट में ये जो आइकन है पेंसिल वाला, तो वो नीचे की ओर होगा। यहाँ पर कोर्स है, कोर्स का फॉर्म है, तो इस यहाँ पर नहीं होगा, वो व्यू स्टूडेंट में होगा। और व्यू स्टूडेंट में ये रहा edit student.html जा रहा है, तो यहाँ पर हमें वो नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पर URL लगाएंगे, हमारा URL होगा Edit स्टूडेंट।
और उसके साथ हम आईडी को भेजेंगे, तो i.id इसको किया सेव। अब मैं आपको दिखा देता हूँ हमें आईडी मिल रही है या नहीं। तो यहाँ से हमें आईडी मिल रही है। आपको यहाँ पर नीचे की यहाँ पर देखना है। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो आ गया Edit 7, यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर कर्सर ले गया तो आ गया Edit 8, यहाँ पर 9। तो यहाँ पर मैंने क्लिक किया तो ये Edit 7, तो यहाँ पर 7 मिल रहा है हमें। तो हम उसी से हम यहाँ पर डेटा को गेट करा सकते हैं। तो चलिए डेटा को भी गेट करेंगे। तो ये स्टूडेंट हमने पास किया था, तो हम वही स्टूडेंट को यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो Edit स्टूडेंट है उसमें हमें वैल्यू लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर वैल्यू, और यहाँ पर एक बार ट्राई करते हैं कि स्टूडेंट डॉट से मिलता है, स्टूडेंट डॉट सबसे पहले यहाँ पर प्रोफाइल पिक, तो प्रोफाइल पिक में ये वैल्यू काम नहीं करती, तो प्रोफाइल पिक में रहने देते हैं, हम फर्स्ट नेम में ट्राई करेंगे। यहाँ पर student dot first name, first underscore name, तो हमें ये मिलता है या नहीं एक बार चेक कर लेते हैं। तो नहीं मिला। ओके, तो ये जो हमारा, मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि ये क्यों नहीं मिल रहा। अगर ये तब भी नहीं मिला तो हम दूसरी तकनीक को आजमाएंगे। तो ये स्टूडेंट टेबल है, उसके अंदर एडमिन है, एडमिन के अंदर से हम ये डेटा को फैच कराएंगे। तो ये रहा हमारा कस्टम यूज़र, तो वहाँ से हम उसको फैच कराएंगे। तो यहाँ पर हमें लिखना पड़ेगा student dot admin dot first name. अब अगर नहीं आता तो हमें कोई दूसरी तकनीक आजमानी पड़ेगी। तो वो अभी भी नहीं आया, तो हम ऐसा करेंगे, यहाँ पर एक फॉर लूप लगाएंगे। वैल्यू के अंदर ही हम यहाँ पर फॉर लूप लगाएंगे, फॉर I in student. तो ये फॉर लूप स्टार्ट हुआ और यहाँ पर फॉर लूप को करेंगे एंड, एंड फॉर, और इसके बीच में हम लिखेंगे I dot admin dot first name, first underscore name. तो हमें ये लिखना है। हमने फॉर लूप को स्टार्ट किया, फिर फॉर लूप के एंड किया और बीच में हमने लिखा I dot admin dot first name. तो अब तो हमें ये फर्स्ट नेम मिलना चाहिए। तो अब हमें ये फर्स्ट नेम मिल रहा है, तो हम इसी तकनीक का यूज़ कर सकते हैं। तो हम इसी को कॉपी करेंगे और सभी के आगे पेस्ट करेंगे।
और यहाँ पर है लास्ट नेम, तो फर्स्ट नेम की जगह पर लास्ट अंडरस्कोर नेम, तो यहाँ पर लास्ट नेम आ जाएगा। यहाँ पर ईमेल है तो यहाँ पर admin dot email, फिर यहाँ पर user name admin dot user name, password. तो पासवर्ड में अभी हम कोई फिल नहीं करेंगे। पासवर्ड को हम जिस तरीके से हमने प्रोफाइल पिक में यूज़ किया था, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। पासवर्ड को अगर चेंज करना है तभी हम उसको फिल करेंगे, तो उसी तकनीक का यूज़ हम यहाँ पर करेंगे। अगर हमें कोई पासवर्ड को चेंज करना है तभी हम यहाँ पर उसको यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ पर पासवर्ड में एक प्लेस होल्डर लगाएंगे। तो हमें उसी जो हमारा प्रोफाइल अपडेट था वहाँ से मैं उसको कॉपी कर लेता हूँ। तो नीचे की ओर था हमारा पासवर्ड और उसका जो प्लेस होल्डर है उसी को मैं कॉपी करूँगा और ये जो Edit Student वाले पासवर्ड में जाके उसको करेंगे पेस्ट। तो यहाँ पर इस तरीके से fill only if you want to change password. अब यहाँ पर हमें लाना है एड्रेस को, तो वैल्यू मैं ऊपर से कॉपी कर लेता हूँ। आई पर वैल्यू हमारी जो वो तो हमारा स्टूडेंट टेबल में है, तो एडमिन हमें नहीं चाहिए। और यूज़र नेम की जगह पर हम लिखेंगे एड्रेस, एड्रेस, तो यहाँ पर मिल जाएगा हमें एड्रेस। ओके, तो एड्रेस नहीं आया, एक बार चेक कर लेते हैं मॉडल में जाके। एड्रेस नहीं आया है तो edit student I dot address, value में कुछ दिक्कत है यहाँ पर। ओके, तो ये टेक्स्ट एरिया है इसलिए है इस तरीके से हम वैल्यू को यूज़ नहीं कर सकते। इसको हमें यहाँ पर लिखना पड़ेगा। इसको मैंने कट किया, ये जो टेक्स्ट एरिया क्लोज हो रहा है उसके पहले हमें इसको लिखना पड़ेगा। इनपुट फील्ड में हम उस फील्ड में लिखते हैं, टेक्स्ट एरिया में हमें बीच में लिखना पड़ता है। तो यहाँ पर मुझे एड्रेस भी मिल गया। अब यहाँ पर ये तीन चीज़ें हैं, जेंडर, कोर्स और सेशन ईयर। तो इसको हम इस तरीके से फेच नहीं करा सकते क्योंकि उसको हमें चेंज भी कराना है। तो हम ऐसा करेंगे, ये जो ड्रॉप डाउन है उसी को हम इस जिस तरीके से ड्रॉप डाउन को यूज़ किया था उसी तरीके से उसको भी यूज़ करेंगे। तो HOD views में आएंगे। सबसे पहले हम जेंडर के लिए, तो सबसे पहले हम सेशन ईयर और जो कोर्स था उसको फिक्स करेंगे। तो कोर्स is equals to हमारे कोर्स का model dot objects dot all, और ये कोर्स को यहाँ पर पास करेंगे।
और अब हम ये जो कोड्स है उसका यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम फॉर लूप लगाएंगे, तो पहले से फॉर लूप हमने ऐड स्टूडेंट में कॉपी किया था तो वो पहले से ही है, तो वो अपने आप आ जाएगा। तो ये सारे कोर्सेज हमारे आ गए। अब सेशन ईयर को भी इस तरीके से हमें लाना पड़ेगा। तो यहाँ पर लिखेंगे session year is equals to session year dot objects dot all. तो यहाँ से सेशन ईयर भी मिल जाएगा हमें। इसको सेव किया। सेशन ईयर के लिए भी पहले से ही ये कोड लिखा हुआ है, तो सेशन ईयर भी हमें मिल जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हमें मिल गई। अगली वीडियो में हम ये जो डेटा है उसको अगर कोई यूज़र आके यहाँ पर कोई चेंजेस करना चाहता है तो यहाँ से वो कोई चेंजेस करके अपडेट स्टूडेंट में यहाँ पर अपडेट स्टूडेंट लिख देता हूँ, अपडेट स्टूडेंट, तो वो डेटा यहाँ पर अपडेट हो जाएगा। और अपडेट हो जाने के बाद वो रीडायरेक्ट कर देगा व्यूज, ये जो व्यू स्टूडेंट है वहाँ पर। तो ये सारी जो फंक्शनलिटी है वो हम अगली वीडियो में करेंगे।
अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching.